हलो दोस्तों मैं वधुभूंगर से नहां आप सभी को स्वागत करता हूँ मैरे चैनल एक्जाम ट्रिलर पे दोस्तों आज हम डिस्कास करेंगे यूजी सी नेट की पेपार वांग जो है पेपार वांग से बहुत ही अपॉर्टेंट टॉपिक जो इंडिवीजूल डिफरेंस के बारे में डिस्कास करेंगे इंडिवीजूल डिफरेंस क्यू हता है इसके कारण क्या इन सोब्य चीजों को हम समझने की कोशिश करेंगे क्लास को शुरुए करेंगे जो पोटेशन स्टिफेन आर्करवी ने दिया है दाख की इस वान सेकेंट हाँ देखे दाख की इस इन नाट स्पेंडिंग टाइम बाट इन इन्वेस्टिंग इच देखे यहां क्या कहते है स्टिफेन तो वी आर्कवी ने कहते हैं कि दस की इस दा की इस इन नाट स्पेंडिंग टाइम हम टाइम को कैसे बिताते हैं यह की नहीं है बाट इन बेस्टिंग इस बहुत ही महत्त है इस बात की बहुत ही इंपोर्टन से इस बात की friends समझनी की कोशिश के रिए हम time को कैसे spend करते हैं ये मियत नहीं रखते हैं लेकिन अगर हम time को invest कर सकते हैं तब जाके हम बहुत कचे कर सकते हैं जैसे मानलीजे हम time को spend करते हैं दर दर घूम फिर के बात करके दोस्तों के साथ अगर हम क्या करते हैं उस time को किसी भी creative activity में खुद को involve करते हैं तो क्या हो जाते हैं ये spending नहीं होते हैं ये investing of time होते हैं वैसे सब लोग कहते हैं किया time को कोई रोक नहीं सकते हैं लेकिन जो इस time को invest कर सकते हैं ये दोस्तों मानलीजेगा वो time को invest करते हैं खुद की जिन्देगी को आगे लाने के लिए ठीक है दोस्तों चलते हैं आप एक class में individual difference जो है individual difference के जो चीज है individual difference क्या है इसे आप हम समझेंगे individual difference individual क्या है individual एक अदमी individual होते हैं dissimilarities in principle of nature हम जो nature में रहते हैं दोस्तों इस nature में सब कुछ similar नहीं होते हैं इसमें dissimilarities बहुत कुछ है no two person are alike all the individual different from each other in many respects क्या है इस nature में दो आदमी दो लोग एक जैसे नहीं होते हैं इनके बीच में कुछ differences होते हैं children born in the same parents and even in the twins are not alike हा दोस्तों जो इस जो parents है के couple की जो जो children होते हैं इनके बीच में भी twins के बीच में भी कुछ dissimilarities रहे जाते हैं this differential psychology is linked with the study of individual difference यह जो इसके जो है जो difference इंडिविजुल के बीच जो difference है इसके लिए भी study हो चुका है want cattle, carplain, just throw and average horse यह जो लोग है इन्होंने individual difference को psychologically के लिए समझने की कोशिश की है दोस्तो, this change is seen in physical form like the height, weight, color, complexion, strength, etc. यह जो difference हम बाहर से कैसे देख सकते हैं height, किसी के height जाता है, किसी के weight काम है, किसी के color में जो फर्क है, यह complexion की strength को जाता होते है difference in intelligence, achievement, interest, किसी की interest in sports में है, किसी की music में है, किसी की education में, aptitude के अंदर भी, जो attitude, aptitude के अंदर भी हम इस difference को समझ सकते हैं learning habits जो है, यह किसी के बहुत अच्छा है, किसी के एतना अच्छा नहीं है mortar ability skills, यह सब हम अलग अलग पहलो से हम देख सकते हैं, individuals की अंदर जो difference है दोस्तों, ठीक है, चलते हैं, next class, slide में देखें broadly, individual difference may be classified to categories, such as inherited traits and acquired traits जो individual की अंदर जो difference है, इसे हम यहाँ समझने की कोशिश कीज़े individual जो difference यह, broadly हम अगर इसे divide करें तो यह दो type का होता है एक होता है, inherited और दूसरे होते है, inherited, sorry, acquired तो inherited क्या है, यह हम हमारे parents से लेके, हम इसे achieve कर लेते हैं और acquired जो है, यह देखके सी के, हम इसे क्या करते है, acquired करते है तो individual का difference, जो आप inherited जो difference है, हम generation के थो individual difference आती है, इसमें क्या होते है हमारे physical में जो difference है, हम height में ज़्यादा है, कम है, यह सोब बात क्या है, यह hereditary हम achieve करते हैं, और mental difference, mental thinking frequency जो है, हम कैसे सूचते हैं, हम हमारे generation की, हमारे family के आंदर जैसा सोचे, इस सोच को हम लगबग सामने लेके जाते हैं, और क्या है temperamental, हम कैसे temperament होते हैं, इसन चीज़ों भी है, inherited, individual difference में आते हैं, आप बात करते हैं, दोस्तों, एकवर्ड जो है, एकवर्ड क्या है, जिससे हम achieve करते हैं, देख के सिखके, एकवर्ड करते हैं, इसके बात होते हैं, इसमें क्या आते हैं, पहला है social, दोस्तों में कैसे मिल जूनके चलना है यह हम society के सीखते हैं यह डेक के दोस्तों के साथ चलते चलते हम इन सब चीजों को सीख लेते हैं cultural development होता है हमारे आंदर यह भी हम क्या करते हैं? acquire करते है, culture को acquire करते है education जो है यह भी हम schools में जा जाके, colleges में जाके हम educational development अपनी हुद की develop करते हैं और emotional development जो है यह चीज देखिए friends यह क्या है? social relation के साथ हमारे जो inherited temperament होता है यह दुनों को मिलाके हमारे emotional development हो जाते है emotional development कैसे होता है? सब्सक्राइब किसी भी at a condition में कैसे react करना चाहिए हम क्या है acquire कर लेते हैं, दूसरे friends कैसे करते हैं और मान लेज़े हम से serious और कैसे इस situation में कैसे behave करते हैं वो सो हम देख के सीखते हैं चलते हैं दोस्तों next slide में causes of individual difference क्यों individual difference होते हैं इनकी बारे में आप समझने की कोशिश करते हैं there are various causes which are responsible in bringing individual difference है हमारी अंदर जो individual difference होते हैं इसके भी कोछे कारण होते हैं इससे आप हम समझनेंगे पहले जो difference है यह heredity के लिए आप बात करते हैं some heretical traits bring a change from one individual to another individual हमारी heredity में भी क्या है individual change को लाने के लिए हमारी heredity भी कुछे हट तक यह लावल रहते हैं and individual's height, size, shape, color of hair, shape of face, nose, hands, legs so to say the entire structure of the body is determined by the heretical quality intellectual differences are also to the great extent influenced by hereditary factor हमारी hereditary factor के अनुशार, हमारी जीन के अनुशार, क्या है हमारी शरीर के जो हिस्से है, इससे कैसे built होते है, यह कापी different करते है उसके साथ हमारी intelligence कैसे होगा, intelligence की development भी कुछ हट तक heredity से आते हैं ठीक है दूस्तों चल दें नेक्स लाइड में, आप बात करते हैं environment की तो environment brings individual difference in behavior, activity, attitude and style of life, characteristics, personality etc. तो environment, हम कैसे environment में जीते हैं, इस environment की जो effects यह हमारे पर आता है सबस्तों मान लेजिए, जो high altitude में रहते हैं, इनके behavior में कुछ अलग change होते हैं, जो place में रहते हैं, उनके behavior में भी change होते हैं environment doesn't refer only physical surrounding but also it refers the different types of people, society, their culture and customs यहां जो environment की बात की जाती है, यह श्रीफ physical surrounding है, हमारी चारपास की जो geographical condition, इस ही नहीं बताता है इसमें क्या आता है, people की type, society की society में रहते हैं, culture क्या है, customs क्या है, इन सब चीज़े इसमें बहुत effect करते हैं आप हम बात करते हैं दोस्तों, हम समझा क्या environment की जो importance, इसे हम समझा, आप हम समझने की कोशिश करेंगे, race and nationality तो race and nationality is one cause of individual difference, individual difference के लिए क्या है, race and nationality में कुछ importance है Indian are very fish loving, Chinese are cruel, Americans are very frank due to face, race and rationality ये जो बात बताईगे हैं दोस्तों, इसमें किसी-किसी nation की अपनी खोद की पैचान होते हैं तो सब्सक्राइब इंडिया जो है ये बासुदेवर कुटुमबकम फिलोसोफी में चलते हैं यानि इंडिया में अगर बाहर से कुछ लोग आते हैं या परश से कुछ लोग आते हैं बहुत ही सम्मान पुलबक में बाहर इंडिया ने करते हैं ये अपनी क्या है race और nationality के द्वारा, अपनी environment के द्वारा आपके परदादाओं से ये जो रेवाज से सिखे आया है तो यहाँ चाइनिज जो ही कुड़ाद है इसके जो fighting style आलाग है ये सब हम देखते हैं तो ये क्या है nationality भी हमारी जो individual difference है इसमें जो सोचने का जो तरीका है इससे काफी साड़ा क्या करता है इससे influence करता है तो जो सेक्स डिफेरेंस है काफी हद तक हमारी male-female जो thinking है ये सेक्स डिफेरेंस किया होते है male जो people होते है ये काफी strong होते है mentally भी strong है physical strong होते है और मनली जी जो female people हो क्या है emotionally बहुत strong होते है men से तो ये जो है strong किसी भी side में किसी x side में male strong है female दूसरी side में strong है ये भी क्या है हमारी individuality में जो individual difference में ये बहुत अमियत रहे जाते है चलते है next slide में दोस्तों आप बात करेंगे age और education के पहले हम age को समय सकते है age क्या है age is energy factor which is responsible in bringing individual difference age के कारण से individual differences आते है सपोज मानली जी पहले हमारी जो दादा होते थे या हमारी पापा जी होते है इनकी जो thinking frequency इनकी जो life जिने की जो तरिका है age के कारण भी उल्च अलग होते है अब भी जो children है मानली जी 8 to 10 या इसका जो बाचों है वो लो क्या है जादा techno से भी हो गया mobile यूज कर सकते है लेकिन aged people नहीं कर सकते है तो ये भी क्या है एक example है individual difference की learning ability and adjustment capacity naturally grows with age हमारी age जो बाढ़ जाता है तो क्या है हमारी अंदर adjustment करने का हमारी अंदर मिल के चलने का जो capability है ये भी grow हो जाता है when we grow in age can acquire better control over the emotions and social responsibilities suppose माली जी आपकी दोस्तों के साथ किसी भी कारण से mentally आप उसे support नहीं कर पा रहे हो लेकिन इस time में भी आपकी maturation के कारण अपनी जो development इसकी कारण आप क्या है उसे direct है उसके against में कुछ नहीं कहते हो तो ये क्या है अपकी age के कारण अपकी अंदर emotion में thinking strategy में change आ गया when a child grows then this maturity and development goes side by side जो बच्च क्या होता है गोध होता है उसमें maturity के साथ-साथ अपनी development जो हो ये दोनों साथ-साथ चलते हैं ठीक है दोस्तों आप बात करेंगे education जो है education कैसे individual difference लाते है इससे हम समझने की कोशिश करेंगे education is the major factor which brings individual difference education liners के अंदर क्या कर सकते है जो individuals के अंदर difference लाता है वो जो कुछ सिखता है कुछ principle सिखता है politics सिखता है जो कुछ सिखता है उससे individual अपनी खुद की जिंदगी में उससे उतारता है there is a wide gap in behaviors of educated and educated previous तो यह सभवाविक है कि जो educated people उसकी जो living style, thinking style और बोलने का जो तरिका है वो uneducated people से थोड़ा बहुत अलग होगा क्योंकि उनकी अंदर कुछ सीख आ गया जो uneducated people को नहीं मिला तो क्या है all traits of human beings like social, emotional, intellectual are controlled and modified through proper education तो हमने individuals की जो intellectual, जो thinking capacity है इससे हम control कर सकते है, modified कर सकते है, कैसे education के द्वार तो friends यह आज के जो class है यह हम individual difference के पर की है, जो important point से हम कबर करने की कोशिश की है तो friends यहाँ अगर आपको study material चाहिए, study material चाहिए, तो आप exam trailer टेलिग्राम चैनल में आप जैन करना, इसमें यह study material आपको free में अपलब्द है, यह आपकी फायदा की बात होगा और friends class क्लास कतम करने से पहले आप सबसे फिर भी request है कि आप अगर मेरी चैनल को subscribe नहीं किया है, दोस्तों प्लीज सास्क्राइब करना क्यूंकि इस चैनल में हम UGC net की paper 1 के साथ, paper 2 की, paper 2 education subject की important topic को कबार की करने की कोशिश करेंगे, किसी भी topic को नहीं चुरेंगे, जो आपको JRF तक लेज जा सकते हैं, तो ठीक है दोस्तों, आज के class सिहा कतम करताब मिलते हैं, next class में और कुछ इंपोर्टेंट topic के साथ, तब तक बहुत आचा रहिएगा, पढ़ते रहिएगा, थैंक्यू, बाबाई झाले